पिछले कुछ दिनों से देश भर में हिंदू और हिंदुत्वों को लेकर सियासी बवाल मचा है पहले कॉंग्रेसी नेता सल्मान खुशीद ने अपनी किताब में हिंदुत्वों को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा तो उनके बचाओ में राहुल गांदी कूट पड़े उधर बीजेपी ने इसे सीधे हिंदु धर्म और हिंदुों पर हमला बताकर कॉंग्रेस पर हमला बोल दिया तो वहीं घृते सल्मान के बचाओ में जमु कश्मीर की पूर मुख्य मंत्री महभूबा मुफ्ती आई सवाल ये है कि क्या यूपी और डूसरे राज्यों में चनाव से पहले जान बूच कर इस पर सियासत हो रही है क्या हिंदुवाद और हिंदुतों को सोची समझी रणीती के तहर मुद्दा बनाया जा रहा है आज हला बोल में बहस इनी तमाम मुद्दों पर करेंगे लेकिन पहले ये खास रेपॉर्ट अगर आप हिंदु हो तो हिंदुत लकी क्या सब्टों है राहुर जान्धी धुद्धर्म की व्याठ्टा करते हुए इस कदर घणा की अभिवेक्ति करते हैं कि मानो हिंदुव के तक प्रणा परीवोगे हिंदु क्या है? हिंदुत्व क्या है? जब ये शब्द सियासी कसोटी पर आते हैं तो इसके माइने पार्टियों के हिसाब से बदल जाते है अगर आप हिंदु हो तो हिंदु तो आपके क्या जब्द हो है? कि ये नए नाम की क्या जब्द है? सबकी अपनी परिभाशा, अपनी सियासत है, सबका अपना वोट बैंक है जिस विचार की आप बात कर रहे हैं, ये अनाद है, अनंत है, और इसका परिशे ये है, अटेल जी की पंक्ति कहकर बात समाप करूंगा मैं आदि पुरुष मिर्भयता का वर्दान लिये आया भूपर, पै पीकर सब मरते आये, मैं अमर हुआ लोविश पीकर अधरों की प्यास बुझाई है, मैंने पीकर वहां आग प्रखर हो जाती दुनिया भस्म साथ जिसको छणबरी छूकर पिर भैसे व्याकुल दुनिया ने, पिर भैसे व्याकुल दुनिया ने आरंब किया मेरा पूजन, मैं नर, नारायन, नील, कंट बन गया ना, इसमें कुछ संशय, हिंदू तन्मन, हिंदू जीवन, रग-रग हिंदू मेरा परूपर सबकों पर संग्राम है और जिस पर बयानों का तड़का लग रहा है पिर कर सकते हैं उनको आइसिस जैसी चैनल, जमात के साथ सल्मान खुरशीद की किताब से निकली आग सियासी गलियारों की तपिश बढ़ा रही जिस पर महबुबा मुफ्ती की एंट्री ने इस आग में घी का काम किया महबुबा ने खुरशीद की आतंकी संगटनों से तुलना का समर्थन किया तो वहीं सल्मान खुरशीद अब अपनी लिखी लाइनों के संदर्प और व्याख्या कर रहे हैं तो अगर किसी को आपत्ती होनी चाहिए तो उनसे होनी चाहिए जैसे मुझे उनसे आपत्ती है क्योंकि वो हिंदू धर्म को अटाक करते हैं हिंदू धर्म को अटाक करने वाले हमारे देश में स्विकार नहीं किये जाएंगे यह मैं कह रहा हूं इससे क्या उनको आपत्ती है इस बात से कंपारिजन ठीक नहीं था तो मुझे बता दें आप किसी और चीज़ से कंपारिजन करें आप जानवरों से करें आप हैवान से करें आप आएसा ऐसे ना करें बता दें मैं उनसे कर दूँगा उसमें क्या प्रब्लम है धर्म का दुरुपयोग कौन करता है उसी के साथ तो मैं कर सकता हूँ मैंने हिटलर से नहीं करा इसलिए कि मुझे कोई मेरे पास कोई तथ नहीं थे कि हिटलर धर्म का दुरुपयोग करता है राहूल गांदी ने हिंदूतु की परिभाशा समझाई तो इस सियासी खेल को और लंबा खिचने का वक्त मिल गया नए नए किरदारों की एंट्री होने लगी हर कोई अपनी अपनी समझ के हिसाब से हिंदूतु की व्याख्या करने लगा है वो कहते हैं कि वासुदेवा कुटुम्ब कम यानि कि पूरा दुनिया जो है पूरा वर्ल जो है वो एक फैमिली है और हिंदू दर्म जो सनातन दर्म है डैट टीजिस अस डैट पर जो बीजेपी और आरे सेस्ट जो सबक पढ़ाना चाहते हैं वो ना तो हिंदूत वह है अगर आप जहर भी देंगे तो हम उसे भगवान शंकर की तरहे कंठ में धारण करके नील कंठ बनेंगे और फिर भी जगत का कल्यान करते रहें बीजेपी प्रवक्ता सुधानशू त्रिवेदी ने तो यहां तक कह दिया कि कॉंग्रिस के वक्त में आन्शिक मुस्लिम राश्ट था ऐसे में कॉंग्रिस की हिंदूत्यू की परिभाशा पर उन्होंने सवाल खड़े किये हिंदू तालिवान शब्द का प्रियोग किया चाहें ग्रह मंत्री के रूप में कहा कि हिंदू आतंकवादी कैम चलाते हैं राहूल गांदी जी ने जो बात कही 2010 में हिंदू आतंकवाद मैं ये नहीं कह रहा है कि जो कुछ विकिलीक्स में लिखा वो सचे पर आज तक उन्होंने आके खंडन नहीं किया है क्यों नहीं कर रहे हैं कैसा आस नहीं है क्या शायद उनके पेट में इसलिए दर्द हो रहा किताब से निकले घुस्से की आग सडकों पर दिखने लगी दिली से फरुखाबाद मेरफ तक तमाम शहरों में प्रदर्शन थेज हो गये कहीं नारे बाजी हुई तो कहीं पुतला फुका गया दिली में हिंदू आहिनी सेना ने सल्मान खुर्शीत के घर का घिराव किया और जम कर नारे बाजी किया मद्यप्रदेश के जबुआ में बीजेपी सांसद कुमान सिंग डामोर ने कुतवाली पहुचकर सल्मान खुर्शीत के खिलाफ शिकायत का आवेदन सौपा डामोर ने किताब को हिंदूओं की भावनाओं को आहत करने माला बताया और इसे सामपरदाइक लेक मान कर एफ़यार दर्ज करने की मांज़ी चुनावी मौसम है ऐसे में हिंदूत उपर घमासान जारी है हर पार्टी इस गरब मुद्दे को छोड़ना नहीं चाहती क्योंकि ये मुद्दा अपने अपने वोट बैंक से जुड़ा हुआ है ये मुद्दा उनकी सियासी लाइन से जुड़ा हुआ है ये वो मुद्दा ह जो चुनाव की दशा और दिशा तैं करने में सबसे एहम माना जाता है आज तक भी उरो बढ़ ये प्रेदूशर पर जब सुप्रीम कोर्ट में पूछा कि क्या कदम सरकार की तरफ से उठाय जा रहे है 37 साथ सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी कहा कि अगर चाहे तो लॉक्टाउन दो दिन के लिए लगाया जा सकता है तो फिल्हाल सरकारी ओफिस के लोग घर से ही काम करेंगे सभी जो निर्मान काम है वो 17 नवेंबर तक बंद रहेंगे ये प्रमुख बातें पडूसी राज्यों में पराली मुख्य कारण बताया जा रहा था बार-बार आमाद्वी पार्टी के तरफ से और अब बड़ा फैसला लिया गया है एक हफ़ते के लिए सभी स्कूल बंद किये जाएंगे अर्विन केजरिवाल ने कहा कि सरकारी ओफिस के जो लोग है वो घर से ही काम करेंगे क्या कहा उरोंने सुनिये ज़र तो हम यह के कोट के सामने रखेंगे कि यह हमारा प्रस्ताव है और एक्स्ट्रीम सिचुएशन के अंदर क्या ऐसा करना चाहिए मतलब आप जैसे सरकारी दफ्तर जब सारे बंद कर दिये तो इसका इंपक्ट सरकारी गाडियां बहुत जादा है दिल्ली सरकार के सारे ऑफिसस बंद कर रहे हैं सब लोग वर्क फ्रम होम करेंगे अनलेस कोई जरूरी वह हो तो हम हमेशा तयार है और हम सब मिलके काम करेंगे यह ऐसी चीज है जिसका समधान क्योंकि हवा जो है और पॉलूशन जो है वो बाउंडरी इस नहीं देखता उधर की हवा इधर आ जाती है उधर का पॉलूशन इधर आ जाता तो हम सब मिलके काम करेंगे सेंटर को जो भी करना है वो जरूर करेंगे तो फिलाल ये बड़ा फैसला अर्वन केचरवाल के तरफ से लिया गया है अब हम अपने विशे पर लोट रहे हैं कि क्या यूपी और दूसरे राज्जियों में चिनाव से पहले जान पूछ कर हिंदुत्व का मुद्दा खड़ा किया गया अब इसको लेकर सियासत हो रही हिंदुवाद और हिंदुत्व की सोची समझी रणीती के तहत से मुद्दा बनाया जा रहा है इस पर चर्चा करेंगी कुछ खास मैमान इस वक्त जुड़ चुके हैं इसलिए क्योंकि आपने बयान दिया आपने कहा कि कॉंग्रेस राच में भारत आंशिक मुस्लिम राष्ट था समझाएंगे सर कैसे बिल्कुल आपने बहुत उप्युक्त प्रश्न किया है शरिया के समविधान भारत के समविधान का हिस्सा थे ट्रिपिल तलाक भारत में समविधानिक मानिता प्राप्त था महरम की परंपरा यानि हज़ पे जो जाएगी महिला तो उसके साथ एक पुरुश होना चाहिए वो सम्वेधानिक मानिता प्राप्त था हज सबसीडी दी जाती थी अगर किसी महिला ने तो तलाक मिल गया तो उसे मुआफ़े का कोई हक नहीं था क्योंकि शरीया ये कहती थी और अगर शरीया का कोई भी प्रावधान आड़े आ जाए सर्वोच नियाले उसके अगेंस में निर्णे दे दे तो संबिधान में संजोधन करके शरीया को सर्वोच नियाले से उपर कर दिया जाता था मैं पूछना चाहता हूँ ऐसा तो सिर्फ मुस्लिम राष्टों में होता था मुझे चार सेकुलर देश बता दे जहां शरीया के प्रावधान लागू होते थे जहां महरम था जहां ट्रिपिल तलाग था और जहां न्यायले का निरड़े शरीया के लिए बदला गया हो शाबानो केस 1996 इसलिए मैंने ये बात कही यदि इस बात पर किसी को आपती है तो जो मैंने खटनाएं बता दी ये किसी सेकुलर देश में होते हो ये तो मुझे बता दी और पेता जी मैं कहा गया है आचार हीन पुननती वेगा जो आचरन हीन है जो कदाचरन जिनका है उनको वेज भी पुनित नहीं कर सकता काट की माला डाल के बीच में डाला सूत माला बेचारी क्या करे फेरन हार कपूद इनकी कूदरश्टी देखिए मुस्लिम राष्ट की परिभाशा देते हैं अरे कौन शिक्षा दे रहा है मुस्लिम राष्ट की जानते हैं वो लोग शिक्षा दे रहे हैं जिसने बुनियाद रखी मुस्लिम राष्ट की पाकिस्तान की फजलूल हक ने 23 मार्च 1940 में जिसने प्रस्ताव पड़ा उसके साथ शामा प्रसाद मुकर जी उसके बाद में सरकार बनाई और स्विक्रोक्ती दे दी अत्रथक मुस्लिम राष्ट की वो हमको पाट पड़ा रहे हैं हमारा बुनियादी अंतर साथ है जो भारती जन्ता पार्टी का सत्ता से प्रेरित हिंदुत्व है उसके खिलाव भारत का सनातन धर्म हिंदु धर्म है ये तो भारत वंशियों का 130 करोड भारत वंशियों का अपमान करते हैं प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी विदेश की भूमी पर जाकर भारत वंशियों के हिंदु धर्म होने को इंकार करते हैं इस देश में कोई भी वैस्क जब होने लगता है था ना तो इस देश की एक वत्या रही है कि जब जब कॉंग्रेस के राज रहा इस देश में मुस्लिम तुस्टी करन की नीती आजादी की समय से ही चालू हो गई थी 1947 से जो अभी तक चलते आई है और इसकी पराकाश्टा अब यह है कि अब संख्यक समाज के कुछ नेता चंद नेता अब हिंदू समाज को ही अपनी सीख देने लगे और हिंदू धर्म को ही अपनी सीख देने लगे हैं इससे बड़ा सबूत और क्या चाहिए इससे सहमत है या परसेप्शिन है लेकिए आंसिक मुश्री करण की नीती लगातार की गई इस देश में सेकुलरिजम कब गुसा इस देश के समविधान में जबरदस्ती सेकुलर वर्ड अड़ कब किया ग हिंदू लगे से से उधारन हैं जिस ताबित करता है कि एक वर्ड को अपना वोटर बनाने के लिए इस देश में विभाजन के समय से ही इस देश में तुश्टिकरन की नीटी अपना ही सुधानशु जी के बयान से आप भी इतफार रखते हैं जी देखे मैडम सबसे पहले तो मैं सलमान खुर्चीद साब को इस पुस्तक के लिए बढ़ाई देना चाहता हूँ सुनायरे शब्द उनने इसमें बताए है मैडम महवबा जी का जो सवाल है उससे पहले हमें समझना होगा कि हिंदू और हिंदुत्व क्या है बड़ा सिंपल सा मैंने इसका एक लॉजिक बताए हिंदू महात्मा गाजी वही लॉजिक जो राहुल का जिकर करेंगे आप भी या कुछ आपके पास अलग लॉजिक है मैडम मैं देखे मैडम मुसल्मान इसको पैनलिस्ट को भी बात करने के शर्पिया मोगा देखे सवाल ही तो है मैंने थोड़ी का चुप हो जाई यह दूसरे के पास जा रहे हूं मैंने सवाल पूछा ही तो आपसे लेकिन अगर आप समझाना चाहरे हैं तो चलिए 10-20 सेकेंड आप भी सब्सक्राइब की कॉंग्रेस ती जिस कॉंग्रेस के बारे में आए सुदानश्री त्रिवेजी भी कह रहे हैं कि मुसल्मान राष्ट्र था क्या सर्दार पटेल जो पहले ग्रह मंत्री थे क्या वो मुस्लिम राष्ट्र के ग्रह मंत्री थे इन्से पूछिए सर मैं फिर से रोक रही हूँ, मैं नहीं चाहरी हूँ आपको रोकना, लेकिन सवाल यह है कि आपके राई तो सुप्रीम कोड की राई से भी अलग है सर Supreme Court ने कहा कि हिदुत्व को भारतिये लोगों की जीवनशेली से जोड़ा जाना चाहिए भारतिये लोगों की जीवनशेली को ही हिंदुत्व बताए क्या है आप तोलग बता रहे हैं सर जी मैडम आप बात सुनिए वो Honorable Supreme Court की Observation थी वो उनने ये नहीं कहा कि है मुसलमानों तुम लोगों ने हिंदुत्व के नाम पे सेफरेंट पॉलिटिक्स का जुलम सहना है Honorable Supreme Court ने ऐसा कहीं नहीं कहा Honorable Supreme Court ने ये नहीं कहा कि हिंदू धरम हिंदुत्व है उनने कहा way of life है लेकिन यहां पे हिंदु क्या है हिंदु महात्मा गांधी है हिंदुत्व कोट्ते हैं सरदार पटेर हिंदु है आपने सबसे पहले तारीफ की सलमान खुश्रीत की आपने कहा उनको आप धन्यवाद देना चाह रहे है मेरा सवाल आपसे यह कि महभूबा मुफ्ती कह रही है कि आए से सांपरदाइक पार्टीओं की तुलना होने चाहिए हिंदु तो क्या सांपरदाइक पार्टी है प्रणम बिल्कुल है यह तो बिल्कुल है यह तो एक हेज आउट्ट है अब आप कहे रहे है आपको जन पार्टी इस से दिक्कत थी उन पार्टीयों का सलमान कुशीद नाम लिख ना किताब में हिंदूतो का नाम लिखने की जगलरत क्या है यह जो है अगर एकर प्रभलम थी तो आर गेसस लिक दिते सर मीडम आईसेस कहीं पर भी समविधान के नम पर हत्याएं नहीं करती आरेशेस तो समविधान के नम पर हत्याएं करवाती है ठीक है ठीक है सुदार शुझे अगर जवाब देना चाहें अब जल्दी से फिर मैं आ रही हूँ अब दोजेारी हूँ देखे इन्होंने जो बात कही बज़ेदार बात जानते का सेक्विलरिज्म और इसकी हिंदुत्व की कैसे राख्या होती माधिन हैद्री साब कश्मीर से तालुक रखते हैं भारत के सम्विधान में 1976 में बैयारिस में सम्विधान संशोधन में जिसको भारत की आत्मा इसमें संशोधन के उस वाकियों के डॉप्टी नहीं किया वो था कश्मीर धारत 370 की आड़ में इसलिए कश्मीर कभी सेक्विलर खाई नहीं और वही सेक्विज्म का सब्चे बड़ा प्रतीक था पांच अगस्ट 2019 को कश्मीर सेक्विलर हुआ यह देखे सेक्रोज्म का अ अग्रेस ऐसी नहीं थी जो आज थी जब देश को आजादी मिली तो उसके बाद ना मुस्लियों में कोई ऐसा भाव था ना हिंदूों में ऐसा भाव था पिर इंद्रा जी ने का मैं किस्टे बहुरा कर जाओंगी मैं मुस्लिम परस्नला बोर्ड 1970 में फिर उसके बाद उनके पुत्र राजीर गांदी आए तो उन्होंने शावानों पेज में कहा कि मैं शरीया के लिए समिधान में संचोधन कर दूँगा फिर उसके बाद अगली सरकार आई पी-वी नरसिमाराओ की तो नरसिमाराओ ने बतार प्रधान मंतरी और मुलाइम संगी ने बतार मुक् की मंतरी कहा कि ओड़ा देओन आए अब बता दीजे आप एक सनकिलर देश बताईए जहां प्रदान मंत्री ने कहा हो कि मैं मस्जित तामील कराऊंगा उजे जवाब चाहिए और जो मैंने चार प्रस्टे पूछे थे फिर रिपीट कर देता हूँ एक सक्वर देश बताईए जहां मेहरम ताके बिद्द, हर सब्सक्षिभी और शरीया के लिए सर्वोच नियाले का नि आपना पूजा करना, नमाज पढ़ना, आपका इंडिविज्वल ये मामला है, आप इसको पॉलिटिक्स में क्यू लाते हैं? आप मुझे बताएं क्या सर्दार पटेल, मुसलमान राष्टर के होम मिनिस्टर थे, बताइए आप देश को क्या सर्दार पटेल ने हिंदुत् और वो बैन दुबारा भी लगेगा इंशालला आरेसेस पे बैन लगेगा क्योंकि आरेसेस इस देश में धरम के नाम की गंदी राजनिती करती है जिस्ते रोकने के लिए हमें हमारे बाबर जो जहीरुदिन मुहमद बाबर थे उन्हें अपनी वसियत में का था कि धरम की करते इंशालला कह रहे हैं अब बाबर की वसियत याद दिला रहे हैं यह तो इनका हाल है मुझे अश्र लगता है कि सही शुंता हमी लोग में बची है अभी सुधानशू जी ने कहा कि गैर मुस्लिम कोई मस्जिद नहीं बना सकता है और यहां गैर हिंदू हो के सब कि दाब देता हूं आप लोगी चीक अब चलिए हिंदूत्वों पे आगे एक बात प्रिस तो जरम अभे दूबे जी अप लोग की बात सुन रहा हूं अभे दूबे जी हिंदूत्वों के लेकर आज तो राउल गांदी ने बहुत गया दिया आप क्या समझ पाए जो राउ अभे दूबे जी आवाज पहुच रही है आप तक मेरी आवाज आ रही है आपको जी आ रही है बोले मा दूर्गा के अनव्याईयों पर मोदी जी और नितीज बाभूत की सरकार ने सिर्फ इसलिए गोलियां चलवा दी कि दस दस साल के बच्चों पर कि वह मा दूर्गा की मूर्थी विसर्जित तरने जा रहे तो यह इनका हिंदूत्व और हिंदू धर्म का अंतर अगर आपको समझना हो तो हिंदू धर्म कहता है यत्र नारी पूजियन से तत्र रमन से देवता और भार्ती जंता-पार्ती का है वो मोहन भागवत साब बताते हैं वो कहते हैं साइशादी तो एक सोदा है जब तक वो उदर पूर्थी करती रहे पुरुष्की तब तक रखे नहीं तो छोड़ दें वो योगी आदितिनाद बताते हैं इनका हिंदूतू कहते हैं कि जिस प्रकार उर्जा को खुला जाती उसी प्रकार इस्त्री है जिसको खुला छोड़ दिया जाए तो व्यर्थ विनाशत हो जाती है भारती जनता पारिटी का हिंदूत क्या है एक शब में बताता हूं जो इनके बंसा फोट्स में गुरु बोल्वन कर लिखते हैं वो कहते हैं अर्पिता जी आज रापु जो पूरा समय दे रही है निर्बाद निसमें सवाल आपसे पूछ रहूं किसी दूसरे से वाल कर दे रहा हूं जो राश्ती सेवक संग के गलवल करताब लिखते हैं वो कहते हैं कि कुछ लोग शिक जेन देन लिंगाया तथा आरी समाजी को अपने आपको हिंदू उ से प् जबकि हिंदू थर्म और भारत का समझान जिए यानि सलमान खुशीन जो कह रहे हैं उससे हिंदुत्व के तौर पर समझ लेना चाहिए कि हिंदुत्व जो है दरसल आयस-ायस और बोको हरम यह समझ ले हिंदुत्व का मतलब यह ना सर क्योंकि आज तो पैरवी कर गए राहूल नियसी की ४ार फींड़ी इख्यूने राजनितिक श्वरूप कहा है उसका और जाने की इकप कहा हू उन्हों ने राजनितिक श्वरूप जाएट जब उनके मन-ने की पी तीरा हुई कि कि kalian Daspar kita ऐ ये सकता ती लो लूपता में लूने दोनों को अलग बताया सुप्रीम कोण की बात से भी अलग हो ज्यान दे गए हैं अब मुझे आप जरा समझाईए राहूल गांदी जिस हिंदुत्व का जिक्र कर रहे हैं वो हिंदुत्व क्या है सर मैं वो जानना चाहती हूँ बीजेपी का पूछने के लिए प्रवक्ता बैठे मैं उससे समझ रूँगी उनके हिसाब से हिंदुत्व क्या है अपने हिसाफित समने परभाश्या बना रखी हिंदुत्व की कॉंग्रिस की क्या है अब पड़करी नहीं आई पिर राहूल गांदी जी नहीं राहूल गांदी का हिंदुत्व नहीं उन्होंने नहीं पड़कर आई हां और क्या पड़ाया यही तो मैं समझना चाहरी हूं अब इधर उदर गुमा देंगे तुम्हें आपको टोकूंगी नहीं अच्छा तो फिर इनी से कर बात कराई आई आप अगर मुझे बात नहीं करना साथी तो अरे अबेदुबे जी ठीक बुलिये सुनिये हिंदु धर्म को यह धर्म नहीं मानते हिंदु इनके को स्वार्श को परिलक्षित करता है इन्होंने मैं आपको उधारन देता हूं शंबोर सुलाई में घालाय का मंत्री इनका वो कहता है कि मैं गाय का मात इसले घाठाव हिए तो आप बोलेंगे मुझे बोलने नहीं दे रहे हैं मैं आपसे कहरे हूं कि कॉंग्रेस के हिंदुतों की परिभाशा क्या है जो राहुंदांधिया समझा गये मैं नहीं समझना चाहरी हूँ बीजेपी के तरफ से आप क्या समझाना चाहरी है कि बीजेपी हिंदुतों को क्या कह रही है आप कॉंग्रेस की बात कीज़े ना सर्थ के लोग रहते हैं और भार्ती जन्टा पार्टी का जो हिंदु अभी जो कह रहे हैं दिसक्स किया हिंदुतों को खुले कर तो एक बार फिर से चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और अभे दुबेजी आपसे ही मेरा सीधा सवाल क्योंकि देखिए मेरा सवाल में विस्तार से आपसे पूछूंगे और विस्तार से जवाब भी लोगी और भी महमानों के पास जाओंगी हिंदु तो जो आज वो बता रहे थे हिंदु और हिंदु तो अलग है आप मुझे ज़रा बताईए क्या राहूल गांदी ये कहना चाह रहे हैं कि अर्पिता जी मैं मेरा स्काइप चुकी कटा हुआ है आवाज आ रही है आपको जिब बिलकुल आ रही है थेकर बुनियादी अंतरम को समझना होगा भारती जनता पार्टी जिस हिंदुत्व की बात करती वो हिंदु धर्म से बिलकुल अलगे क्योंकि ये हिंदु धर्म को हिंदु धर्म नहीं स्विकारते और मैं इसे अपना सनातन धर्म हिंदु धर्म मानता हूं जब मैं भगवान राम में हिंदु धर्म को परिलक्षित करता हूं तो वचन की मर्यादा की रक्षार सत्ता को तजकर 14 वर्ष तक्वन में गमन कर जाना हिंदु धर्में हार्ती जं करता हूं तो पाता हूं कि विश को कंठ में धारन करके श्रस्टी को बचा लेना हिंजु धर में और यह रोज विश्वमन करते हैं सांप्रदाई कुन्वाग पहलाते हैं तो विधान की आखरी बात तो विधान की शपत खाने वाले मंचे यह आपका ही पूरा हिंदुत्व ब पाए अवै जी क्या करें विध्वान वेक्ती हैं धर्म को अच्छी तरह समस्ते हैं मगर इन्होंने पिछले वक्तम में कपूत शब्द बोला था ना अब मैं उसकी व्याक्षा में नहीं जा रहा हूं उसकी व्याक्षा के लिए ये कितना भी डिफेंस करने कुशिश करें विदुर ने बहुत विद्वान होकर भी वर दुर्योधन को बचा नहीं पैया था ये प्यास कर रहे हैं अब मैं आता हूं इसके उपर इनके लोग कहते हैं कि परिवाशा हमने बनाई जनाब छत्रपती शिवाजी महराज के सामराज जिका क्या नाम था जहारा हूं गांद ये हिंदु तो नहीं थी आगे उन्होंने क्या लिखा है सुनिए उन्हों लिका दाढ़ी के रखैया की दाढ़ी सी हलत छाती जस हint जस मर्जाद बढ़ी हर्त हिन्दुवाने की ये हिन्दु अन क्या था ऐन्दु तो उसे अलग था और मैं एक वर बात करना चाहेता हूं होने definition दिया कि यह आवशकता कब पढ़ती है उन्होंने उन्होंने यह कहा कि जिस समय अत्याचार प्ले सिरे पर चाहेता हूं जिसको आम उन्होंने लिखा मीडि राखे मुगन मरो değ पाच साहरा कि उन्होंने आगे लिखा कि किस प्रकार से इन्हों तो ने धर्म की स्थापना के लिए कारिक किया था और वोने लिखा कि बैदिन को हद राके तेगबल सीवराज चीक है सर्थ पूरा क्या पूरा क्या है चीक है माजीद हैद्री भी कुछ जवाब देना चाह रहे हैं लेकिन आपने भी थो ये बात कहदी राज तुलना आपने भी किस से कर दी कि वाज़ा रही है अधरम की गंदी राजी थी या ये तुदान शुत्रिवेदी जी भगवान शुरी राम ने रामाइन में कहा हिंदू धरम का पालन करो हिंदुत्व धरम की बातनी क्यों ने आप एक इंटिलेक्च्वल हैं देश को सचाई बताईए यह हिंदुत्व जो है यह RSS की एक ब्रेंड चाइल्ड है जिसे हिंदु नाम को मिस्यूज करके देश को बताया जारा है कृपिया करके आप देश को सचाई बतारेए भगवान शुरी राम ने क्या कहा क्या बगवान प्रिश्ण ने कहा करे देश में एक दो इंसिडेंट मुझे ज़रा बता दीजे जिससे जिस हिंदुत्व का आप जिकर कर रहे हैं जिसका जिकर खुशीद ने अपनी किताब में किया है उसको आईसाईस और बोकोहरम से तुन्ना कर देनी चाहिए ऐसे कौन से यहां पपराद ऐसे हो रहे हैं, जिसकी तुनना आइस आइस और बोको हरम से होना चाहिए मैडम इसकी तुनना करना ज़रूरी बन गया, क्योंकि पिछले साथ परचों में जो देश में हालात हुए मैं जानना चाहिए हूँ ना ऐसे क्या कृत हुए है देश में जिसकी तुलना आप बोको हराम और आये साइस संगटन से हो जाए तर ऐसा क्या कृत हुआ है दीजे ना मुझे एक्जामपल दो चार मैं देता हूँ आपको एक्जेंपल आप तो पहले मैवबा मुफ्ती मैवबा मुफ्ती कह रही थी इस देश में तो दो ही महिला है जिनका आदर होना चाहिए एक प्राग्या सिंधाकुर है और दूसरी कंगनर अनौत है उसके बागे तो बाकी जितनी महिला हैं वो रिया चक् इस देश में संबब है क्योंकि हिंदू और हिंदु वा इतना सही शून है क्योंकि एक जीने का तरीका है कि एक पारसी और एक इसाई-परिवारत की पार्टी में शड़नागत मुसलमान हिंदु धर्म पे जेक्छर दे रहा है ज्यान दे रहा है और हिंदु धर्म और हिंदुत्व को बोकोहरम ISI से compare कर रहा है और तब भी यहाँ बैट के टीवी बे बहस कर पा रहा है माजिद हैदरीक की हिम्मत है सुनेंगे अगर हम लोग इसलाम पे ग्यान देने लगे तो इनकी हिम्मत कैसे हो रहे हिंदुत्वा हिंदुधन के बारे हैं भग्वान राम पे बोलने की और यह कहते हैं सलमान खुर्शीत आफ में बयान सुना भी कि किस से चाहते हैं बीजेपी compare करें हम मैं जानवर से compare करूँ बताइए हिंदुत्वा हिंदुद्वन को जानवर से compare करने की बात कर रहे हम लोग सुन रहे हैं कि अपने कि आप देता हूं और यह देश की डाल देता हूं कि आप जैसे लोगों को इतने दूसर टॉल्रेट कैसे किया हुआ है अरे जेल बेंज दिला चाहिए आप लगज आरे चुपए हैं आपकी हिम्मत कैसे ओर इस बोले जा रहे हैं आप होते हो नहीं हिंदु पर बोलन आपको बदल लीजे बेतर होगा अपनी ये सोच अपनी ये रक्त रंजित सोच अपनी घ्रिना वाली सोच डालने की कोशिश मत कीजिए यहाँ पर कोई अपर दाश करने वाला नहीं है चीक तो पर ग्यान देने चले हैं इस देश में सांपरदाई तब आना चाहते हैं अबेतरे हैं हिंदुर्जन वई एट हैं है वक्त मिलेना दपानी की तरीरें को पडे लेना हजारों साल लगते एक दरिया बनने में वहीं हंदूधनावी बजाएस के कि सलमान खुशी चैस पश्च करते और ये कहते हैं कि ये तुना गलती हो गई या फिर आप ये मान दीजे कि चनाव से पहले ये एजंड़ा सलमान खुशीद को करना रखना था और इसका समर्थन राहूल गांधी कर रहे है और इसका समर्थन कौंग्रिस पार्टी कर रही है और इन्हें मुद्दों के तहट आप उतरेंगे चनाव में या तो यह माना जा या तो सलमान कुछ शीद ये कह दें कि यार गलती से लिग गया खर्पीता जी या जै आलोग वोको हरम से भी गंदार इसने माई पॉस्नल अटाक पर गोलिया चलवाई बर्दुमा दुरुगा के भॉस्नल अटाक नहीं हो अभे दूबे ब्रामन नहीं है तो बॉस्नल अटाक पर गोली चलाने वाले के अटपार इसे ही चलता रहेगा सर ने ठीक है पार्ति जन्तापार्टी का दोरा चैंब कर देखिए वो नरेश अगरवाल जो कहता था कि रम में राम बसने है और विश्की में विश्णू उसको गले लगा कर भारती-जन्तापार्टी का नेता बना लिया यह हें दूत का असली स्वरूफ में इनको तो यह लोगसभा में कह कुन है कि उता होने कि और इस या करने खाता हूं कि पूरे देश में से या भारती जनता पार्टी गाय का मास खाने वाने पाल्टी यह लोग कर देते हैं नश्काशनीरी नहीं पूर मंदर करने प्रियंका गांदी राउल गांदी युद कर दिखकत है तो तो सर इंदू धर्म है वो यह दू धर्म को दू धर्म नहीं मानते अच्छा वह रहे हैं तो वह संथा नहीं पाना चाहते वह आस्था का विशह हो जाता है है ना सर बिल्कुल यह आस्था सक्षा है भारती जन्ता पार्टी से नभ्य के दशक में अध्वानी जी ने कहा देश को कि मुझे सत्ता तो में मंदिर दे दूंगा जब सत्ता दी तो कहा गडबंदन की मजबोर्या पून बहुत होगा जब पून बहुत होगा जब पून जब दूबजी जब दली तो वंचे वह समझ गया सर बहुत अच्छे से समझा दिया आपने सुधान शुजी हाँ मैं दिखा रहा हूँ ये बोल रहे हैं 90 का दशक और फाइरिंग क्या लिखा है अयोध्या में रामभक्त कार्शेवकों को घेर कर घंटो फाइरिंग 200 मारे गए और उस सरकार को समर्खन दे के बचाया नवंबर 90 में कॉंग्रेस में राजीव गांधी जी ने और एक साल पहले नवंबर 1989 में भारत के टिहाद के पहली बार राम का नाम लेकर अगर चुनाव अभियान शुरू किया तो 1989 का चुनाव अभियान अयोध्या से राम का नाम ल यहां हमको प्रवचन देने की बात करें बड़ा दुख होता है कि माजिद हैदरी साथ इस धंग से बात कर रहे हैं और यहां के उपर अपने मन से जो मन में आ रहा अनर्गल बोलते चले जा रहे हैं यह अपने आप में बहुत दुखत है मगर अफसोस कि कॉंग्रेस जिस प रावण ने हनुमान को रोकने के लिए काल ने मी नाम के राक्षत से कहा कि तुम राम राम की माला जपना ताकि वो संजीरी बूसी थेंगे ले लिए तो साधू का वेश जना क्या आया था इसलिए आज पहुत सारे ऐसे इच्छा धारिस वेश बना कर भूम रहे हैं मंदिर म्यायले से बना आप तो राम मंदिर के चंदे में चोरी के अभाना में विश्वास रखते हैं आप 15 मिंट में 18 करोड रुपे उनकी जमीन में भटाला करते हैं जाम की आस्ता आप में नहीं है समझ ली दिये सुधान शुक्रिवेवी जी एक उधारन बता दी जिए जो हिंदू धर्म के आचरन के आधार पर आपने आपकी सत्ता का संचालन किया हो क्या उन्नावसे लेकर हाद रखर बलादगारियों के साथ ख़ड़े होना हिंदू धर्म है हंदू धर्म जो भगवान श्रीक राफ्च में परिलक्षित होता है ग Yeah सब्सक्राइब अगर कोई ऐसे इंसिडेंट नहीं हुए वहाँ बलतकार नहीं हुई वहाँ पर कुछ नहीं हुआ अगर इससे कुलना करेंगे तो सवाल तो जहां आपकी सर्कारे उन राज्यों पर भी खड़े होंगे सर उस पर नहीं जा रहे हैं उस पर नहीं जा रहे हैं माजे जैदरी जल्दी से आखरी कॉमेंट आपका भी जल्दी से चाहूंगे और आ रही हो अजे आलोग ची आपसे यह दूसरे से कहाँ से साथ बैं बताता हूँ आपको मैं बताता हूं आपको देखे शरिया के प्रावधान पीष्टान कि शुलवण ने लग जांते बाबाबाशह के बाबसाव में जानXT कि करता हूं बड़ी सिंपल सब्सक्राइब है हिंदू मुस्लिम भाई भाई हिंदू मुस्लिम भाई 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 ये हिंदुत्व की राजनीती कहां से आई सुंदान्चेंजी बस यह पहले दिन भी बोला था आज भी बोल रहा हूं अलग हिंदुतु की बात की और चर्चा से एक कुल मिलाकर ये निशकर्ष निकला कि खुशीत के साथ ही कॉंग्रेस पार्टी नजर आ रही है उन्होंने भी हिंदु और हिंदुतु को अलग बताते हुए अलग परिभाशा हिंदुतु की बताई है और इसी के साथ साथ एक औ वाले चुनावों में उतरने बिवाने